Hello everyone, welcome to our channel legal soch. दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि इस चैनल पे हम लाते हैं कोई ना कोई लीगल जानकारी, तो आज भी हम एक बहुत ही कॉमन और इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम पे डिस्कशन करने वाले हैं और वो है क्विक Divorce. दोस्तों, Divorce का तरीका वैसे हमें पता है कि कोर्ट कहती है कि हस्बैंड वाइफ को एक साल से अलग रहना होना ज़रूरी है, तभी वो कोर्ट की Divorce की पिटीशन फाइल कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम एक साल तक नहीं झेल सकते, एक दो महीने के बाद ही हमें रियलाइज़ होता है कि बहुत ही ज़्यादा हमारे साथ क्रूअल्टी हो रही है या एक्स वाई जेड कोई भी रीज़न हो सकते हैं, तो उसके लिए फिर हम क्विक Divorce के लिए मेथड्स ढूंढते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक साल से पहले हम किस तरह से Divorce ले सकते हैं। दोस्तों, जहाँ बात क्विक Divorce की आती है तो बहुत सारे लोगों के मन में इसको लेके कन्फ्यूजन्स होते हैं, तो आज हम उन सारे कन्फ्यूजन्स का सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो कहना चाहूँगी कि ये वीडियो प्लीज़ एंड तक देखिएगा ताकि आपके मन में कोई भी डाउट ना रहे। इसमें दोस्तों एक जो पहला तरीका होता है वो बहुत ही कॉमन तरीका है जो सबको पता होता है और वो है Section 13 बी। इसमें हम Mutual Consent से Divorce ले सकते हैं। अगर दोनों पार्टीज़ अग्री हैं, वो अपनी टर्म्स एंड कंडीशन सेट कर लेती हैं। इसमें 1 ईयर का क्लॉज होता है, that is court कहता है कि पिटीशन फाइल करने से पहले हस्बैंड वाइफ एक साल से अलग रह रहे हों तब वो इसमें पिटीशन फाइल कर सकते हैं। हस्बैंड वाइफ अपने बीच की सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्लियर करके अपने टर्म्स एंड कंडीशंस अग्रीमेंट में लिखवा के इसमें पिटीशन फाइल कर सकते हैं। उसके बाद कोर्ट आपको छः महीने की डेट देती है। वहाँ पर आपके एडवोकेट अगर अमरदीप सिंह वर्सेस हरविंद कौर का जजमेंट लगा देते हैं तो उस जजमेंट में दोस्तों ये है कि वो जो छः महीने की ड्यूरेशन है उसे कम भी किया जा सकता है। तो ये आपके वकील पे डिपेंड करता है और जज साहब पे डिपेंड करता है कि अगर वो छः महीने की ड्यूरेशन को कम कर देंगे तो आपका Divorce जल्दी हो जाएगा। एक तरीका तो ये है दोस्तों, ये बहुत ही कॉमन तरीका और आपको पता भी होगा, लेकिन आगे जो हम तरीकों की बात करने वाले हैं वो बहुत ही रेयर लोगों को पता रहते हैं। अब इसमें हम बात करेंगे क्विक Divorce की, जब आपको एक साल वेट ना करना पड़े। तो मैं आपको कुछ केसेस के बारे में बताऊंगी। अगर आपका केस इसके किसी भी केस के अंडर आता है तो आपको एक साल वेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप क्विक Divorce के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहला, यदि हस्बैंड इम्पोटेंट है यानी कि नपुंसक है, फिजिकल रिलेशनशिप कोई बन नहीं पाया हस्बैंड वाइफ के बीच में, तो वाइफ क्विक Divorce के लिए अप्लाई कर सकती है, उनको एक साल वेट करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, अगर वाइफ शादी से पहले गर्भवती हैं यानी कि प्रेग्नेंट हैं, किसी और से उनके रिलेशंस हैं, तो हस्बैंड उस बिहाफ पे क्विक Divorce के लिए फाइल कर सकते हैं। तीसरा, यदि आपकी मैरिज किसी भी दबाव में आकर हुई है, कोई फोर्सफुली हुई है, तो इसके बिहाफ पे भी जब से आपकी मैरिज हुई है उसके बाद से एक साल तक आप कभी भी पिटीशन फाइल कर सकते हैं Divorce के लिए। उसमें आपको कोर्ट को प्रूव करना होगा कि किस तरह से दबाव में आकर आपकी शादी हुई है और इसको नल एंड वॉइड घोषित कर दिया जाए। कोर्ट आपके फेवर में डिसीजन दे देगी और आपकी मैरिज नल एंड वॉइड करार कर दी जाएगी। ये सारे केसेस दोस्तों हमारे हिंदू मैरिज एक्ट के Section 12 के अंडर आते हैं। इसमें के अंडर जितनी भी मैरिजेस होती हैं वो नल एंड वॉइड होती हैं, तो इसमें आपको एक साल का इंतजार करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और आप एक साल से पहले भी Divorce के लिए फाइल कर सकते हैं। दोस्तों, जिस मेथड की हम अब बात करने वाले हैं वो बहुत ही रेयरली लोगों को पता है, वो एक्सेप्शन है कि अगर आप अपनी मैरिज में असाधारण रूप से बहुत कष्ट झेल रहे हैं और आप ये प्रूव कर सकते हैं कोर्ट में कि हमें ये ये परेशानी हो रही है, हमें बहुत, हमारे साथ बहुत क्रूएल्टी हो रही है, तो उसमें आपको एक साल का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है और आप एक महीने, दो महीने, कितने भी टाइम के बाद, मैरिज के कितने भी टाइम के बाद कोर्ट में Divorce की पिटीशन फाइट कर सकते हैं। हालांकि ये पिटीशन टफ होती है, इसमें आपकी डॉक्यूमेंटेशन बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, आपको आपके एडवोकेट की प्रेजेंटेशन इतनी अच्छी होनी चाहिए कि वो कोर्ट को प्रूव कर सकें कि, कि हाँ, this marriage needs to be declared null and void. आपके एडवोकेट को अच्छी सी डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करके कोर्ट को ये प्रूव करना होगा कि किस तरह हस्बैंड या वाइफ असाधारण रूप से इतने कष्ट झेल रहे हैं, तो इस मैरिज को तुरंत ख़त्म कर दिया जाए। उसके बाद कोर्ट आपको ऑर्डर कर देती है कि आप Section 13 के अंदर Divorce की पिटीशन फाइल कर सकते हैं बिफोर 1 ईयर। तो दोस्तों, ये थी जानकारी पूरी क्विक Divorce के बारे में। उम्मीद है आपके लिए कहीं ना कहीं जानकारी यूज़फुल हो। तो अगर यूज़फुल हो तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको कोई भी लीगल अपडेट्स तुरंत आपके पास पहुंचे। Thank you for watching, bye bye.